Hello friends, welcome to Desi Tadka with Amita. तो गर्मियों का सीज़न आ गया है और गर्मियों के सीज़न में खाने के साथ हमें लगता है कुछ स्नैक्स टाइप हो, फ्राइंग चीज़ तो मज़ा आ जाता है। तो इसीलिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ चावल की कुरेरी की रेसिपी, जो कि बहुत ही देखिए एकदम हाथ से तोड़ने पर इतनी सॉफ्ट होती है। एक बार के तोड़ने से इसका चूरा चूरा हो गया। बहुत ही सॉफ्ट होती है, खाने में बहुत ही tasty लगती है। तो फुल वीडियो ज़रूर देखिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरी आगे आने वाली रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँच सके। तो चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए मैंने ये 250 ग्राम करीब चावल ले लिए हैं। ये खिचड़ी वाले चावल हैं जो कि छोटे-छोटे आते हैं, चावल की किनकी, वो ही इसके लिए अच्छी रहती है। तो ये इसको मैंने ओवरनाइट भिगो लिया था पानी में और अच्छे से धो लिया है मैंने। अगर आप ओवरनाइट ना भिगोना चाहें तब भी आपको पाँच छः घंटे ये चावल भिगोने पड़ेंगे। और धोने के बाद मैं इसको एक ग्राइंडिंग जार में डाल रही हूँ। इसका एक हमें गाढ़ा पेस्ट तैयार करना है, महीन और गाढ़ा। तो इसमें मैं उतना ही पानी डालूँगी जितना इसको पीसने के लिए रिक्वायर्ड होगा, ज़्यादा पानी हमें इसमें नहीं डालना है। तो ये देखिए एक बार मैंने चलाया, लेकिन अभी इसमें दाना बाकी रह गया है चावल का, तो इसको मैं एक बार और ग्राइंड कर लूँगी। तो देखिए अब ये बिल्कुल गाढ़ा और महीन पेस्ट हमारा तैयार हो चुका है, बिल्कुल परफेक्ट है ये कुरेरी के लिए। और अब मैंने गैस पर एक मोटे तले का भगोना रख दिया है, क्योंकि अभी इसको हमें पानी डाल के कुक करना है। तो ये देखिए मैंने सारा बैटर भगोने में डाल दिया और जो बचा है उसके लिए मैं इसमें पानी डाल देती हूँ। तो ये मैंने हाफ ग्लास पानी इसमें डाल दिया है और सारा बैटर मैंने छुड़ा लिया है। इसको मैं जो हमारा चावल का बैटर है उसमें ऐड कर दूँगी। तो फ्रेंड्स अब मैं इसमें आपको पानी का मेजरमेंट बताती हूँ। इसमें जितने हम चावल लेते हैं उससे चार गुना पानी हमें डालना है। जैसे मैंने इस ग्लास से पान चावल भिगोए थे, जब मैंने भिगाने के लिए रखे थे तब इस ग्लास में मेजर करके भिगोए थे, तो इसी ग्लास से मैं चार ग्लास पानी इसमें ऐड करूँगी। और जैसे मैंने आधा ग्लास पानी, करीब एक ग्लास पानी पीसते समय और इसका बैटर जार से छुड़ाते समय डाल दिया था, तो अब मैं तीन ग्लास पानी इसमें नाप के डाल रही हूँ। इसमें मेजरमेंट का बहुत मैटर करता है इसमें मेजरमेंट। तो जितना हमारा चावल है उससे चार गुना पानी हमें लेना है। और अब इसको हम मिला देंगे अच्छे से।
और मिलाने के बाद मैं गैस ऑन कर दूँगी और इसे हमें पकाना है हाई फ्लेम पर 15 से 20 मिनट के लिए, जब तक कि ये बिल्कुल थिक नहीं हो जाता है। अभी मैं आपको दिखाऊँगी कि इसकी क्या कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। और इसे हमें लगातार चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है। अगर हम छोड़ देंगे तो इसमें गुठले पड़ सकते हैं, लम्स पड़ सकते हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ चम्मच ज़ीरा, cumin सीड, और उसी के साथ मैं इसमें नमक ऐड करूँगी। तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले सकते हैं। मैं टू टेबल टू टीस्पून नमक इसमें डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिए। और जीरे से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है, इसलिए हमने इसमें jeera ऐड किया है। अब इसे हम लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पर पकाएँगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, 10 मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं ये काफ़ी थिक कंसिस्टेंसी में आ चुका है, लेकिन अभी इसे हमें और थिक करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अब करीब करीब मुझे 15 से 20 मिनट हो चुके हैं और अब ये जो हमारा बैटर है बिल्कुल परफेक्ट है कुरैरी तोड़ने के लिए। तो ये कंसिस्टेंसी हमें इसकी चाहिए। तो अब मैं गैस को ऑफ़ कर दूँगी और इस बैटर को हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो जब तक इसमें भाप रहती है, मतलब गर्म रहता है भगोना, जब तक आप इसे चलाते रहिए, नहीं तो नीचे से लग सकता है ये। और जितनी देर में हमारा जो बैटर है ठंडा हो रहा है, उतनी देर में हम जिन थाली में हमें या जिसमें भी बनाना है उसको ग्रीस कर लेंगे। आप परात में भी बना सकते हो और अगर आपका बैटर ज़्यादा है तो आप एक प्लास्टिक ले लीजिए, मोम जामा जिसे कहते हैं, प्लास्टिक जो आती है, उस पर भी आप बना सकते हैं। तो अब इसको हमने ग्रीस कर लिया है प्लेटों को और ये हमारा बैटर भी ठंडा हो गया है। हमें एकदम से ठंडा नहीं करना बैटर को, हल्का सा गर्म होना चाहिए, जितना कि उसको आप हाथ से अच्छे से बना पाएँ। और मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया था हाथ पे और इसको हम इस तरीके से देखिए उठा उठा कर और कुरैरी तोड़ते जाएंगे। जैसे हम मंगौड़ी बनाते हैं उसी तरीके से बहुत आसानी से, बहुत इजीली और बहुत जल्दी ये बन जाती हैं फ्रेंड्स। बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता इन्हें बनने में। लेकिन आप केयरफुली रहिएगा तोड़ते समय, गर्म नहीं हो बैटर। आप जितने आराम से हाथ से उसे उठा पाएँ बैटर को, उतना गर्म वो होना चाहिए। तो इसी तरीके से हम सारी कुरैरी बना लेंगे। तो देखिए मैंने सारी कुरैरी तोड़ ली है और अब इसे हम दो दिन के लिए धूप में, तेज़ धूप में हम सुखाएंगे दो दिन तक। तो ये बहुत अच्छे से सूख जाती हैं बिल्कुल। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कुरैरी जो थी रेडी हो गई है। दो दिन तक हमें हमने इसे तेज़ धूप में सुखा दिया है और इनका साल भर तक कुछ नहीं बिगड़ता है। आप किसी भी कंटेनर में भर के रख दीजिए और साल भर तक आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, अब इसको हम तल भी लेते हैं। तो मैंने कढ़ाई में तेल रख दिया है गर्म होने के लिए और इसको इसको तलने के लिए हमें एकदम हॉट ऑयल चाहिए जिसमें से धुआँ, जिसमें से धुआँ निकलता है ना तेल में से, उस तरीके का। तो देखिए मैंने डाल दिया और अब ये डबल हो जाएँगी साइज़ में। यही रीज़न है कि हम एकदम हॉट ऑयल करते हैं, क्योंकि अगर तेल हमारा एकदम गर्म नहीं होगा तो ये फूलेंगी नहीं और ठोस हो जाएँगी, ये ना सॉफ्ट बनेंगी। तो एकदम हॉट ऑयल में हम इन्हें तलते हैं। तो फ्रेंड्स रेडी है हमारी कुरकुरी बहुत ही टेस्टी चावल की कुरेरी। तो फ्रेंड्स ये रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइए। पसंद आए तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करिए और एक बार ज़रूर ट्राई करिए फ्रेंड्स। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, बहुत ही कुरकुरी ये बनती है। देखिए एक ही हाथ से प्रेस करने पर ये अच्छे से टूट रही है, बहुत सॉफ्ट होती है, खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो फ्रेंड्स thanks for watching.